Hello everyone, welcome back to the classes. चलिए शुरू करते हैं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए क्या-क्या टॉपिक हमारे economics में बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और जिनका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है अपने अपकमिंग एग्जामिनेशन के हिसाब से। तो जैसे कि आप देखें तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है आपका कि स्कोप ऑफ economics में क्या-क्या होता है। आप जानते ही हैं दो economics होती है, एक माइक्रो होती है और एक मैक्रो होती है। तो माइक्रो economics के स्कोप में ये तीन बातें आती हैं जिनको आप याद रखेंगे, और Macroeconomics के स्कोप में ये दो बातें आती हैं जिनको आप याद रखेंगे। पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि बताइए इनमें से कौन सा माइक्रो economics का स्कोप है या कौन सा Macroeconomics का स्कोप है। तो एमसीक्यू के हिसाब से आपको ये याद रखना है। <clears throat> चलिए फिर आगे बात करते हैं बेटा। फर्दर ये आप इग्नोर कर देंगे कि माइक्रो economics क्या है, तो वो आप जानते हैं, इलेवेंथ में भी पढ़ के आए हैं कि माइक्रो economics जब हम इंडिविजुअली बात करते हैं और Macroeconomics जब हम economics एज अ होल की बात करते हैं। तो इसके बाद आपके लिए नेक्स्ट चीज इंपॉर्टेंट होने वाली है कि हमारे जो जॉन मेनार्ड कीन्स साहब हैं, उन्होंने जो बुक लिखी थी उस बुक का नाम आपको याद रखना है, the journal theory of employment interest and money in 1996। केवल आप इतना याद रख के चलेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं, आपको सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो ये भी याद रखना है कि क्या डिफरेंस हो सकता है माइक्रो और Macroeconomics में। तो माइक्रो और Macroeconomics में डिफरेंस क्या हो सकता है वो आपको याद करके जाना चाहिए, ये आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए जी फिर इसके बारे में बात करते हैं हम। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं GDP क्या है। एक नंबर के लिए GDP बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि what do you mean by GDP। आप जानते हैं value of final goods and services जो प्रोड्यूस हुई हैं विद इन अ ईयर एक डोमेस्टिक टेरिटरी में, उनको हम GDP बोलते हैं। अब GDP में क्या-क्या बातें इंक्लूड होती हैं और क्या-क्या बातें एक्सक्लूड होती हैं, ये भी आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो GDP में क्या-क्या इंक्लूडेड है वो भी याद रखेंगे। आपकी स्क्रीन पर है कि GDP में ये कुछ बातें इंक्लूडेड हैं और GDP में ये कुछ बातें हैं जो एक्सक्लूडेड हैं। तो एक्सक्लूडेड और इंक्लूडिंग वाली बातों को आप याद रख के चलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम आगे बात कर लेते हैं Circular Flow of Income की। तो आप केवल याद रखेंगे कि तीन हमारे Circular Flow of Income में तीन फेजेस होते हैं, एक को हम प्रोडक्शन फेज, एक को हम इनकम फेज और एक को हम एक्सपेंडिचर फेज बोलते हैं। अब इनके बारे में कैसे लिखेंगे ये आपके सामने लिखा हुआ है कि प्रोडक्शन फेज क्या है, इनकम फेज क्या है और इनकम फेज को हम डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी बोलते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और एक्सपेंडिचर फेज क्या है, जो अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए हम पैसा खर्च करते हैं, वो हमारा एक्सपेंडिचर फेज का हिस्सा होता है। चलिए जी अब आगे बात कर लेते हैं Circular Flow of Income की क्या डेफिनेशन होती है। Refers to the flow of money income और the goods and services across different sector of the economy. और जनरली यहाँ पे हम टू सेक्टर का फ्लो ही पढ़ते हैं। आप जानते हैं two sector economy, three sector economy और फोर सेक्टर इकोनॉमी होती है, लेकिन हमें यहाँ टू सेक्टर इकोनॉमी के बारे में ही पढ़ना होता है। कुछ इस तरीके का हमारा flow of goods and services होता है, तो आप ये वाला ग्राफ बना देंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। क्या-क्या हमारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, रेंट है, रेंट ऑन लैंड है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, प्रॉफिट ऑफ एंटरप्रेन्योर है, वेजेस टू लेबर है, ये सारे हमारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। रियल फ्लो, मनी फ्लो आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि रियल फ्लो क्या होता है, मनी फ्लो क्या होता है। यहाँ बहुत कम शब्दों में, बहुत सटीक भाषा में यहाँ कुछ डेफिनेशन लिखी हुई है जिनको आप पढ़ लेंगे। इसके बाद ये आपके सामने एक चार्ट बना हुआ है, फ्लो चार्ट बना हुआ है जो आपको बता रहा है मनी फ्लो और रियल फ्लो के बारे में कि ये किस तरीके से काम करता है। अगर पेपर में पूछा जाए explain the concept of money flow और रियल फ्लो, तो आप ये बना देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद बात करते हैं लीकेज और इंजेक्शन की। लीकेज का मतलब होता है कि GDP से कुछ हिस्सा बाहर निकल जाना, जिसकी वजह से GDP का साइज थोड़ा कम हो जाएगा। और इंजेक्शन का मतलब होता है कि GDP में कुछ इंजेक्ट कर देना, जिसकी वजह से साइज ऑफ GDP या इकोनॉमी बढ़ जाएगा। तो लीकेज से इकोनॉमी कम होती है और इंजेक्शन से इंजेक्ट करने से मनी हमारी GDP जो होती है ज़्यादा हो जाती है। क्या-क्या कंपोनेंट है जो लीकेज करते हैं? सेविंग, टैक्सेस और इंपोर्ट से हमारी GDP में लीकेज आती है। जैसे बात करें सेविंग की, तो आपने पैसा कमाया और सेव करके रख लिया, तो आपने उसको Circular Flow of Income से बाहर कर दिया, आपने उठाया और उसको इकोनॉमी से बाहर कर दिया, जिसकी वजह से इकोनॉमी में लीकेज हो जाएगी। क्योंकि जितना पैसा फ्लो में रहेगा उतना इकोनॉमी आगे बढ़ेगी। तो हमें पैसे को सेव के साथ साथ क्या करना है, इन्वेस्टमेंट। तो अगर आप इन्वेस्ट कर देते हैं तो इंजेक्शन या इंजेक्ट माना जाता है, और अगर आप विड्रॉन कर लेते हैं या सेविंग कर लेते हैं तो उसको क्या माना जाता है, लीकेज माना जाता है। चलिए जी, अब आगे बात करते हैं बच्चों। इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट, चल जा मुन्ना। चलिए जी, अब लीकेज और इंजेक्शन के बारे में कुछ बातें लिखी हुई हैं, ये आप एक बार रीड आउट कर लेंगे मेरे बच्चों। चलिए जी, अगर आप चाहते हैं इकोनॉमी के साइज को बढ़ाना तो आपको क्या करना पड़ेगा? If we want grow the size of economy, increase injections, decrease leakage. अगर इकोनॉमी बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इंजेक्शंस को इंक्रीज करना पड़ेगा और लीकेज को कम करना पड़ेगा, ये बात आप याद रखेंगे। चलिए जी, अब यहाँ पे Circular Flow of Income में ये हमारा थोड़ा सा फैक्टर इनकम, ये ग्राफ आप अपनी बुक से भी देख लेंगे, थोड़ा सा कुछ इशू हुआ है इसमें और ये ख़राब हो गया। आप जानते हैं हाउस होल्ड और आपको पता ही है कि हाउस होल्ड के बीच में और फर्म के बीच में जो ट्रांजैक्शंस होती हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, रियल फ्लो और मनी फ्लो बोलते हैं। और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि रियल फ्लो कब बोलते हैं और मनी फ्लो कब बोलते हैं, वो अभी हमने कवर किया था। चलिए जी, अब बात करते हैं टाइप ऑफ गुड्स की। टाइप ऑफ गुड्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए, आपको याद रखना चाहिए कि टाइप ऑफ गुड्स में हमारे इंटरमीडिएट <coughs> गुड्स और <coughs> फाइनल गुड्स होते हैं और फाइनल गुड्स दो कैटेगरी में बटे होते हैं, कंजम्पशन और कैपिटल गुड्स। तो ये पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपको ये याद रख के चलना है। तो इंटरमीडिएरी गुड्स कौन-कौन से गुड्स होते हैं? वो गुड्स जो रीसेल के लिए या फर्दर प्रोडक्शन के लिए यूज होते हैं उनको हम इंटरमीडिएरी गुड्स यूज करते हैं, बोलते हैं। ये दो वर्ड्स आपको जरूर लिखने हैं अगर नंबर चाहिए तो। अब फाइनल गुड्स क्या होते हैं? फाइनल गुड्स में इंक्लूड करते हैं हम कंजम्पशन या इन्वेस्टमेंट, और ये दोनों वर्ड आने बहुत जरूरी हैं। चलिए जी, अब कुछ टिप्स में लिखा हुआ है इंटरमीडिएरी गुड्स यानी कि वो गुड्स जो फर्दर प्रोडक्शन के लिए यूज हो या resale in the same year हो जाए तो उनको हम इंटरमीडिएरी गुड्स बोलते हैं। फाइनल गुड्स वो होते हैं जो पर्सनल कंजम्पशन के लिए या हम इन्वेस्टमेंट पर्पज के लिए यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं, इंटरमीडिएरी गुड्स और फाइनल गुड्स के कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, दोनों के बीच में डिफरेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपको जरूर पढ़कर जाना चाहिए। चलिए बेटा जी, अब आगे बात करते हैं अपने फाइनल गुड्स के बारे में, जो दो होते हैं, कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स। अब कंज्यूमर गुड्स कौन से होते हैं? वो गुड्स जो कंज्यूमर अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए कंज्यूम करता है इमीडिएटली या यूज करता है अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, उनको हम कंज्यूमर गुड्स बोलते हैं। और कंज्यूमर गुड्स की भी ये चार कैटेगरी हो सकती हैं। Non durable goods, non durable goods का मतलब जैसे ही झट से खाया और वो गुड्स खत्म हो जाएँगे, यानी कि वो लंबे टाइम ऑफ पीरियड के लिए नहीं चलेंगे, उसी टाइम पीरियड के लिए रहेंगे। जैसे हम पिज्जा खाते हैं, पेप्सी भी लेते हैं, वो सारे हमारे नॉन ड्यूरेबल गुड्स होते हैं। सेमी ड्यूरेबल गुड्स, जो गुड्स हमारे थोड़े पीरियड ऑफ टाइम के लिए यूज में आ जाते हैं। जैसे यहाँ टूथपेस्ट का एग्जाम्पल लिखा हुआ है कि टूथपेस्ट है, हम खरीद लेते हैं तो 10-20 दिन, 15 दिन या 40 दिन चल जाता है। ड्यूरेबल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिनको एक बार खरीदने के बाद हम सेवरल ईयर्स तक यूज कर सकते हैं, उनको हम ड्यूरेबल गुड्स बोलते हैं। और सर्विसेज वो होती हैं जो इनटेंजेबल नेचर की होती है और जो डायरेक्टली ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई करती हैं। लेकिन गुड्स होते हैं टेंजेबल नेचर के और सर्विसेज होती हैं इनटेंजेबल नेचर की, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है बेटा। अब कैपिटल गुड्स के बारे में कुछ बातें लिखी हुई हैं, आराम से आप इसको पढ़ लेंगे। उसके बाद डिफरेंस बिटवीन कंजम, कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स, ये भी पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसको एक बार बेटा जी पढ़ के जाएँगे। फिर आगे बढ़ते हैं कि क्या-क्या डिफरेंस होता है हमारा फाइनल गुड्स यानी कि कंजम्पशन गुड्स हम कब बोलेंगे, कैपिटल गुड्स हम कब बोलेंगे या इंटरमीडिएरी गुड्स कब बोलेंगे, ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल पढ़ देता हूँ, बाकी आप आराम से देख के पढ़ लेंगे। जैसे हमने कार, किसी कंज्यूमर ने कार खरीदी अपने हाउस होल्ड पर्पज के लिए तो वो कंजम्पशन गुड्स हो जाएगा, और वही कार अगर उस कंज्यूमर ने खरीदी है टैक्सी में चलाने के लिए, यानी कि वो उसको टैक्सी में चलाकर फर्दर इनकम जनरेट करेगा, तो वो कैपिटल गुड्स हो जाएगी। और वही कार शोरूम डीलर ने खरीदी है क्योंकि वो आगे उसको कस्टमर को बेचेगा, तो वही गुड्स आपका इंटरमीडिएरी गुड्स हो जाता है। जैसे कार्स 24 वाले जो पुरानी गाड़ी खरीदते हैं तो वो पुरानी गाड़ी खरीद के आगे फर्दर रीसेल कर देते हैं, तो वो हमारा कार्स 24 के लिए वो कार, वो गुड्स इंटरमीडिएरी गुड्स होता है। जैसे टाटा के मेन मैन्युफैक्चरिंग से टाटा के जो वेयर हाउस या शोरूम वाले हैं वो गाड़ी लेकर आते हैं, वो इंटरमीडिएरी गुड्स होता है क्योंकि वो उसको उठाकर आगे बेच देते हैं। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे।
इसके बाद कुछ प्रॉब्लम है जिसमें आपसे पूछा गया बताओ कि ये कौन सा गुड्स होगा, क्या फाइनल होगा, क्या इंटरमीडिएरी होगा, ये दो एग्जाम्पल आप अच्छे से पढ़ लेंगे। फिर आगे बात आ जाती है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये भी, स्टॉक एंड फ्लो की, स्टॉक और फ्लो क्या होता है। तो बेटा जी यहाँ पर आप याद रखेंगे स्टॉक क्या है, फ्लो क्या है। तो एक कीवर्ड जो आपको याद रखना होता है, स्टॉक एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम की बात होती है, इसमें कोई टाइम डायमेंशन नहीं होता है, और flow particular period of time को बोला जाता है। यही बात आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रखनी है, याद रखनी है, और यहां से मेरे बच्चों एमसीक्यू हो सकता है। आगे बात करते हैं स्टॉक और फ्लो के बीच में डिफरेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टॉक और फ्लो के बीच में क्या डिफरेंस हो सकता है। स्टॉक एक स्टैटिक कॉन्सेप्ट है, यानी कि स्थिर कॉन्सेप्ट है, फ्लो एक डायनामिक कॉन्सेप्ट है। हमारी जो वेल्थ बैलेंस शीट होती है वो एक स्टॉक का एग्जाम्पल है, इन्वेस्टमेंट प्रॉफिट एंड लॉस ये हमारा फ्लो का एग्जाम्पल है। तो ये बातें हम याद रखेंगे। यहां पर ये एक चार्ट बना हुआ है जो बता रहा है आपको कि देखिए फ्लो इनपुट के रूप में भी हो सकता है और इनपुट के रूप में होते होते, यानी फ्लो जब इनपुट करता है तो वो क्या बना देता है, स्टॉक बना देता है। ये, ये वाला एरिया आपको बता रहा है स्टॉक, और ये स्टॉक कैसे बना, जब हमने यहां पर कुछ डिपॉजिट किया तो कहीं पे एक्यूमुलेट हुआ और वो एक्यूमुलेट होकर ही क्या बन गया, फ्लो बन गया। फिर वहां से हमने फिर उसको यूज कर लिया तो फिर से फ्लो बन गया। यानी कि फ्लो दो जगह से होता है, इनपुट का, इनपुट वाला एरिया भी फ्लो होता है और आउटपुट वाला भी फ्लो होता है। और जहां हम उस इनपुट को एक जगह इकट्ठा कर देते हैं और वहां पर देखने लग जाते हैं तो उसको हम स्टॉक बोलते हैं। जैसे मैं बोलने लगूं आज मेरी जेब में कितने पैसे हैं अभी, तो ये कहलाएगा स्टॉक ऑफ द मनी. आज मैंने कितने पैसे खर्च कर दिए, पिछले तीस दिनों में मैंने कितने पैसे खर्च कर दिए, पिछले तीस दिनों में मैंने कितने पैसे कमा लिए, ये कहलाएगा हमारा फ्लो ऑफ द मनी. तो आप ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, कुछ प्रॉब्लम जिसमें वो आपसे पूछ रहा है कि बताइए इनमें से कौन सा स्टॉक है, कौन सा फ्लो है, ये आप देख लेंगे। दो प्रॉब्लम कर लेंगे, मोर देन इनफ है, बाकी को इग्नोर कर दें। रियल GDP और नॉमिनल GDP, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि रियल GDP क्या होती है और नॉमिनल GDP क्या होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नॉमिनल GDP का मतलब होता है is the monetary value of all goods and services produced in an economy during a financial year estimating using current market price. यानी कि करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से हमने जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड की हैं, वैल्यू मतलब units of goods and services को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे करंट प्राइस के साथ, तो जो हमारी वैल्यू निकल के आएगी उसको हम नॉमिनल GDP बोलते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? अब बात करते हैं रियल GDP की। तो रियल GDP में वो बोल रहा है कि हम कांस्टेंट प्राइस की बात कर रहे हैं, यानी कि बेस ईयर के प्राइस की बात कर रहे हैं। अब सर बेस ईयर प्राइस और करंट ईयर प्राइस में डिफरेंस क्या आ जाएगा? बेटा इन्फ्लेशन का डिफरेंस आ जाएगा। क्यों? पिछले साल किसी चीज के रेट जो हैं और इस साल उस चीज के रेट जो होंगे, दोनों में अंतर होगा, महंगाई की वजह से वो रेट हमारे बढ़ जाएंगे। तो अगर हम आज के बढ़े हुए रेटों पर GDP कैलकुलेट करते हैं तो वो नॉमिनल GDP कहलाई जाती है। और अगर हम केवल बेस ईयर यानी पिछले साल वो गुड्स कितने में मिल रहा था, इस बेसिस पे एस्टिमेट करते हैं तो उसको हम रियल GDP बोलते हैं। तो रियल GDP का क्या मतलब हुआ? रियल GDP का मतलब हुआ जहाँ पर हम प्राइस को कांस्टेंट रखकर अपनी GDP को देख रहे हैं। इसका मतलब पिछले साल हमने एक लाख यूनिट बेची थी सौ के हिसाब से, तो इस साल हम कितनी यूनिट बेच पाएँगे, कितने के हिसाब से नहीं, सौ के हिसाब से ही। पिछले साल भी सौ रुपए की बात कर रहे थे तो इस साल भी सौ रुपए के हिसाब से हम जितनी यूनिट बेच पाएँगे उसको GDP बोलेंगे। फॉर एन एग्जांपल, पिछले साल हमने एक लाख यूनिट बेची तो एक लाख इंटू सौ प्रीवियस ईयर की बात होगी। करंट ईयर में हमने डेढ़ लाख यूनिट बेची तो डेढ़ लाख इंटू सौ, ये हमारी रियल GDP हो गई। लेकिन वो यूनिट जो पिछले साल गवर्नमेंट ने सौ रुपए की बेची थी, इसको महँगाई की वजह से वो बढ़कर डेढ़ सौ की हो गई है। तो जब हम इसको डेढ़ लाख इंटू डेढ़ सौ कर देंगे तो ये हमारी नॉमिनल GDP हो जाएगी। रियल इंडिकेटर जो होता है वो GDP का, वो रियल GDP ही होती है। यहाँ से ही GDP निकालना अच्छा माना जाता है। देखिए आज के टाइम में फॉर एन एग्जांपल हम कह देते हैं महँगाई बढ़ रही है, लेकिन हमारा गुड्स और सर्विसेज का आउटपुट नहीं बढ़ रहा। पिछले साल भी हम एक लाख यूनिट बेच रहे थे, इस साल भी हम एक लाख यूनिट बेच रहे हैं, लेकिन फिर भी इस साल की GDP ज्यादा आ गई, क्योंकि पिछले साल वो एक लाख यूनिट सौ के हिसाब से बेची थी, इस साल वो एक लाख यूनिट हमने डेढ़ सौ के हिसाब से बेच दी। तो ये जो GDP बढ़ी है ये प्राइस की वजह से बढ़ी है, तो इसको नॉमिनल GDP बोलेंगे। रियल GDP कांस्टेंट प्राइस पे देखी जाएगी, बेस ईयर के प्राइस पे देखी जाएगी। तो रियल ग्रोथ अगर हमें अपनी देखनी है तो हम इन्फ्लेशन की वजह से जो GDP बढ़ी है उसको नहीं देखेंगे, हम कांस्टेंट प्राइस पे GDP को देखते हैं, यानी कि रियल GDP मतलब कांस्टेंट प्राइस की GDP. चलिए, यानी कि यहाँ पर प्राइस हमारा फैक्टर नहीं रहता है, यहाँ पर हमारा फैक्टर रहता है कितने गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू यानी कि आउटपुट में इंक्रीमेंट आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। GDP एट कांस्टेंट प्राइस, इसी को ही हम करंट मार्केट प्राइस या रियल GDP बोलते हैं। मैंने कहा ना प्राइस को कांस्टेंट रखे, जितना पिछले साल वाला प्राइस था उतना ही प्राइस आज के टाइम पे मान के GDP निकालो, वही आपकी रियल GDP मानी जाएगी और उसको GDP एट कांस्टेंट प्राइस भी बोला जाता है। इसके opposite GDP at current price होती है और इसको नॉमिनल GDP बोलते हैं। दोनों को पढ़ के जाएँगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं GDP डिफ्लेटर या प्राइस इंडेक्स के बारे में। बेटा जी ये एक रेशियो है, ये एक रेशियो है, <coughs> एक रिलेशन है जो नॉमिनल GDP और रियल GDP के बीच का रेशियो बताता है, यानी कि it is a relation who define the ratio between the nominal GDP and real GDP. आप ये याद रखेंगे, इसका फॉर्मूला याद रखेंगे एनजीआरजी है ना, एनजीआरजी मतलब nominal GDP divided by real GDP multiply by hundred, ये इसका फॉर्मूला होता है। तो फॉर्मूला जरूर याद रखेंगे, एक नंबर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये क्वेश्चन है कि कैसे सोल्व करेंगे, इस पर बात नहीं करते तो इन सबको इग्नोर कर देते हैं। अब आगे बात करते हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में। इन्वेस्टमेंट हमारी दो होती हैं, ग्रोस इन्वेस्टमेंट या कैपिटल फॉर्मेशन या नेट इन्वेस्टमेंट या कैपिटल फॉर्मेशन। ग्रोस और नेट के बीच में जो डिफरेंस होता है वो डेप्रिसिएशन का या कंजम्पशन ऑफ फिक्स एसेट्स का होता है, ये बात हमें याद रखनी है। सर ग्रोस इन्वेस्टमेंट किसको बोलेंगे? बेटा जो भी हमारा कैपिटल फॉर्मेशन है एक इकोनॉमी में, जब हम उसमें जोड़ देते हैं चेंज इन स्टॉक या स्टॉक इन्वेस्टमेंट, तो कहने का मतलब ग्रोस इन्वेस्टमेंट या कैपिटल फॉर्मेशन में दो बातें आती हैं, एक तो gross fix capital formation plus स्टॉक की इन्वेस्टमेंट। ये आपने आगे National Income के मेथड में भी बातें पढ़ी हुई हैं। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। तो डेप्रिसिएशन क्या होता है? डेप्रिसिएशन को हम कंजम्पशन ऑफ फिक्स एसेट्स भी कहते हैं। तो डेप्रिसिएशन क्या होता है सर? किसी भी टेंजेबल फिक्स एसेट्स की वैल्यू में जो गिरावट आती है उसको हम क्या बोलते हैं? डेप्रिसिएशन बोलते हैं। अब यहां से एक नंबर का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हो सकता है, ध्यान रखिएगा। Non deduction, non reduction, unknown नहीं, non reduction in the value of capital fix assets is known as depreciation. और अननोन डिडक्शन या अबनॉर्मल लॉस है ना, no unknown deduction in the value of capital assets is known as capital loss. अगर नॉन रिडक्शन है हमारी किसी एसेट्स में तो उसको डेप्रिसिएशन बोलेंगे, और अननोन रिडक्शन हो गया हमारी किसी एसेट्स में तो उसको हम कैपिटल लॉस बोलेंगे। जैसे मेरी गाड़ी मैं उसको यूज करता हूं उसकी वजह से मेरी वैल्यू कम हो रही है तो ये डेप्रिसिएशन है। लेकिन कोई अपनी गाड़ी को चला रहा है और उसका एक्सीडेंट हो गया अचानक से, इसलिए उसकी वैल्यू कम हो गई, तो अब ये डेप्रिसिएशन नहीं है, अब ये कैपिटल लॉस है। क्योंकि कैपिटल लॉस और डेप्रिसिएशन में बच्चों को बहुत कंफ्यूजन रहता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको दिमाग में रख के आप चलेंगे। अब कारण क्या है डेप्रिसिएशन? भैया सर आप अपनी गाड़ी की वैल्यू में डेप्रिसिएशन, आप अपनी गाड़ी की वैल्यू क्यों कम कर रहे हो? इसलिए कम कर रहा हूं, एक तो टाइम के साथ उसमें वियर एंड टीयर होगा, भाई हम चलाएंगे उसके टायर घिसेंगे, उसका इंजन कमजोर होगा, धीरे धीरे उसकी क्लिच प्लेट जो भी जो जो भी बड़ा ब्ला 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 चीजें हैं वो उसकी वैल्यू डाउन होती जाएगी। समय के साथ वो रिपेयरिंग मेंटेनेंस कॉस्ट मांगेगी ना, तो जितनी वैल्यू चलाने की वजह से कम होती है, तो छोटी मोटी टूट फूट की वजह से, यूज की वजह से कम होती है, इस वजह से हम डेप्रिसिएशन लगाते हैं। और साथ में एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस, यानी कि कुछ छोटी मोटी नॉन, मतलब कोई नॉन गिरावट, छोटा मोटा पता है हमें कि हम यूज करेंगे तो ये छोटे छोटे मोटे एक्सीडेंटल इशू हो सकते हैं ना, तो छोटे मोटे एक्सीडेंटल इशू ऑब्सोलेसेंस की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन बड़ा एक्सीडेंट जो हो जाएगा वो कैपिटल लॉस की कैटेगरी में आ जाएगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए जी, वियर एंड टीयर और एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस किसकी वजह से होता है सर? एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस ये इंपॉर्टेंट हो सकता है पेपर में, ध्यान रखेंगे। सर टेक्नोलॉजी चेंज हो जाए इसकी वजह से, या फिर लोगों का टेस्ट एंड प्रीफरेंस बदल जाए इसकी वजह से। सर देखिए एप्पल 14 के बाद एप्पल 15 आया, तो एप्पल 15 आते ही एप्पल 14 की वैल्यू में गिरावट आ गई, तो इसको हम एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेसेंस बोलेंगे, क्योंकि लोगों को पता है नई टेक्नोलॉजी आ गई तो पुरानी कौन खरीदेगा, तो पुराने को सस्ता करके बेचेंगे, तो वही गिरावट को हम डेप्रीशिएशन भी बोलते हैं। बस इतना याद रखेंगे। या ऐसा कह लो कोई मार्केट में नई चीज आई है, अब वो कैसी भी है बस नई आई है, तो लोग जो अब तक खरीद रहे थे उसको छोड़ के नई की तरफ भाग रहे हैं, क्योंकि उनका टेस्ट एंड प्रीफरेंस चेंज हो गया। तो अब पुराने वाले को, क्योंकि उसका कस्टमर बेस टूट रहा है, तो उसको बेचने के लिए क्या करना पड़ेगा, वो पुराने अपने उस गुड्स को सस्ते में बेचना चालू कर देगा, तो जितने की गिरावट होगी वो ऑब्सोलेसेंस यानी कि डेप्रिसिएशन का एक फैक्टर होगा। कैपिटल लॉस मैं अभी बता रहा था सर, डेप्रिसिएशन और कैपिटल लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों में कंपैरिजन बहुत इंपॉर्टेंट है। कैपिटल लॉस क्या होता है sir? Loss in the value of asset due to natural climates like flood वगैरह आ गए इस वजह से, और अनफोर्सीन फैक्टर।
अनफोर्सीन फैक्टर यानी कि नॉन फैक्टर नहीं, अननोन फैक्टर, नॉन लॉस नहीं, अननोन लॉस, इसको हम पता नहीं लगा सकते कि होगा या नहीं होगा, तो ये ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और नीचे जो लाइन लिखी है इसको भी ढंग से देखेंगे, capital loss are not the part of the depreciation and provision for such losses can be through insurance. वो बात आपकी समझ से बाहर है, इतना ध्यान नहीं देंगे, बस इतना ध्यान रखेंगे कैपिटल लॉस डेप्रिसिएशन का हिस्सा नहीं है। चलिए जी आगे बात करते हैं डिफरेंस की, कि डेप्रिसिएशन और कैपिटल लॉस में क्या डिफरेंस होता है। आपकी स्क्रीन पे यहाँ सामने लिखा हुआ है, इसको अच्छे से आप देख लेंगे। चलिए बेटा जी आगे बात करते हैं कि ट्रांसफर पेमेंट क्या है, इसमें क्या क्या National Income इंक्लूड होती है या इंक्लूड नहीं होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार इसको पढ़ लेंगे। पेपर में एक आपका क्वेश्चन जरूर आएगा जिसमें वो ये पूछेगा, मान लीजिए तीन नंबर में आएगा, डेढ़ डेढ़ नंबर के दो पॉइंट होंगे और उसमें आप पूछेगा बताओ इनमें से कौन सा National Income में इंक्लूड होगा, कौन सा National Income इंक्लूड नहीं होगा, जो टॉपिक हमारा पहले जा चुका। तो याद रखिएगा मैक्सिमम टू मैक्सिमम इनकम पढ़ के जाए, जो National Income इंक्लूड होगी, जो नहीं होगी, ठीक है। चलिए जी अब डिफरेंस पढ़ लेते हैं कि फैक्टर इनकम और ट्रांसफर इनकम यानी कि यूनिलिटरल्स और बाइलिटरल्स में क्या डिफरेंस होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है सर जी, बाइलिटरल National Income का हिस्सा होती है, यूनिलिटरल National Income का हिस्सा नहीं होती है। जैसे ओल्ड एज पेंशन हो गई, मैंने किसी को गिफ्ट दे दिया, या मुझे ओल्ड एज पेंशन मिल रही है, या मुझे अपने पिताजी से विरासत में कुछ मिल गया, तो वो सारी चीज़ें जो होती हैं यूनिलिटरल पेमेंट होती हैं और यही वो पेमेंट्स हैं जो National Income का हिस्सा नहीं होती हैं। बाइलिटरल यानी कि जिनमें something in return something in exchange होता है वो बाइलिटरल होती हैं और वो National Income का हिस्सा मानी जाती है, ये बात आप याद रखेंगे। चलिए जी ट्रांसफर पेमेंट क्या क्या होती है, इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है आप ध्यान रखेंगे, क्या लेते हैं क्या नहीं लेते हैं, आप जल्दी जल्दी से इसको पढ़ लीजिएगा। इकोनॉमिक टेरिटरी, डोमेस्टिक टेरिटरी क्या होती है एक बार पढ़ के जाएंगे। एम्बेसी वाला हिस्सा, यूएस एम्बेसी वन एक्सेप्शन है, क्या होता है क्या नहीं होता है, एक बार जल्दी से पढ़ लेंगे क्योंकि हमें जल्दी जल्दी खत्म करना है। इंपॉर्टेंट हो सकता है कि सिटीजन कौन होता है, तो सिटीजन क्या है एक नंबर के हिसाब से इसको पढ़ के चलेंगे। डेफिनेशन आपके सामने लिखी हुई है। रेजिडेंट एक नंबर के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, जरूर पढ़ के जाएंगे। सर प्रॉब्लम है यहाँ पे कुछ सामने कॉन्सेप्ट लिखे हुए हैं रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट के कॉन्सेप्ट में, तो किसको रेजिडेंट माना जाएगा किसको रेजिडेंट नहीं माना जाएगा, ये कुछ कॉन्सेप्ट जरूर पढ़ के जाएंगे। अब बात करते हैं national income versus domestic income की। डोमेस्टिक इनकम क्या होती है और National Income क्या होती है, ये बात आप समझ के चलेंगे। तो बेटा जी जो डोमेस्टिक इनकम होती है वो लोकेशन बेस्ड कॉन्सेप्ट होती है। लोकेशन बेस्ड कॉन्सेप्ट का मतलब जैसे मैं इंडिया, भारत का रहने वाला हूं, मैं भारत का रहने वाला हूं तो केवल भारत की बात सुनाता हूं, उसके अलावा मुझे नहीं पता। तो सर देखिए अब हमने ये हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी, ये हमारा भारत का नक्शा है, तो इसके अंदर जितना भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड होगा, जितना भी भारत के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होगा वो सभी हमारा GDP का हिस्सा होगा।
अब प्रोड्यूस करने वाला कौन है ये बात इररिस्पेक्टिव है। सर प्रोड्यूस करने वाला कौन है ये बात इररिस्पेक्टिव है, इसका मतलब क्या है बेटा? भारत में दो तरीके के लोग रहते हैं, एक जो भारतीय हैं और एक वो लोग जो भारत से आकर भारत में काम कर रहे हैं, मतलब भारत से बाहर के हैं और भारत में आकर काम कर रहे हैं। तो जो भारत के लोग भारत में काम कर रहे हैं उनको हम बोलेंगे इंडियन रेजिडेंट, और जो भारत से बाहर के लोग आके इंडिया में काम कर रहे हैं उनको हम बोलेंगे नॉन रेजिडेंट। तो हमें इस बात से घंटा फर्क नहीं पड़ता कि वो रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है, हमें बेटा जी इस बात से फर्क पड़ता है क्या प्रोडक्शन भारत की चार दीवारी के अंदर हुआ है, क्या प्रोडक्शन भारत के अंदर हुआ है, क्योंकि GDP एक लोकेशन बेस्ड कॉन्सेप्ट है। अगर प्रोडक्शन इंडियन टेरिटरी में होगा तो that will be the part of GDP, इतना याद रखना है, whether produce by the resident whether produce by the non resident. एक साल के अंदर, एक फिस्कल ईयर के अंदर इंडियन टेरिटरी में या डोमेस्टिक टेरिटरी में जितना भी प्रोडक्शन होगा, whether by the resident whether by the non resident is known as GDP, यानी कि सम ऑफ आउटपुट या output of the goods and services, है ना, final output of goods and services, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए जी, तो ये बात हमने आपको बता दी थी। जल्दी से जल्दी से ब्लर नहीं होने का एक मिनट का टाइम बेटा, इसकी थोड़ी फिस्सी फुस्सी निकल गई, हमारे बच्चे कहते हैं। चलिए जी, चलिए जी बेटा जी, अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये हमने बात कर ली थी डोमेस्टिक National Income पे हम चल रहे थे, थोड़ा सा हुआ इंटरप्शन, उसके लिए चाहते हैं माफी। जल्दी से देखिए आगे डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट के बारे में हम बात कर रहे थे। जैसे यहाँ लिखा हुआ है रेजिडेंट ऑफ इंडिया जो भारत का है, रेजिडेंट ऑफ जापान लेकिन भारत में काम कर रहा है ना। देखिए Tata motor India's profit in India, Tata motor का जो प्रॉफिट इंडिया में है वो GDP का हिस्सा है, लेकिन जो होंडा मोटर्स है वो जापान की है लेकिन काम भारत में कर रही है, लेकिन उसका प्रॉफिट भी है तो भारत में, प्रोडक्शन तो उसने भारत में ही किया। तो जो भी प्रोडक्शन या जो भी गुड्स जो भी सर्विसेज इंडिया के अंदर होंगी, चाहे वो जापान वाले भारत में आके दे दें चाहे भारत वाले ही भारत में आके दे दें, वो GDP का हिस्सा बनेगा, बस इतना ध्यान रखेंगे। चलिए जी आगे बात करते हैं। अब net factor income to abroad और net factor income from abroad. बेटा जी बहुत से रट्टेबाज तरीके की ट्रिक यहाँ पे <clears throat> लोग चलाने लगे, मैं यूट्यूब पे भी देखता हूँ, फीफा फीटा, और भैया फीटा फीफा मत करना वरना फीफा फीटा पेपर में हो सकता है, ध्यान से सुनना, ये घुमा फिरा के भी बोल देते हैं। आपको ये याद रखना net factor income to abroad या फ्रॉम अब्रोड का मतलब क्या है। देखो बेटा जी अभी हम क्या बोल रहे थे कि इंडिया के अंदर, भारत में, भारत के अंदर दो लोगों ने प्रोडक्शन किया, एक तो जो इंडिया का रेजिडेंट था उसने भी किया और एक जो इंडिया का रेजिडेंट नहीं था उसने भी प्रोडक्शन किया। अब मीनिंग समझे, जो इंडिया का रेजिडेंट है वो तो अपना प्रोडक्शन और गुड्स एंड सर्विसेज से जो भी वैल्यू आएगी इंडिया में ही रखेगा, लेकिन वो जो जापान की कंपनी इंडिया में काम कर रही है प्रोडक्शन तो भारत में ही करेगी और पैसा भी भारत से ही कमाएगी, लेकिन फिर वो है तो जापान की, साल के लास्ट में वो झोला उठाएँगे, उठा के जापान में ले जाएँगे उस प्रॉफिट को, तो वो पैसा यहाँ से बाहर चला जाएगा। तो फीफा और फीटा जो आप बोलते हो, यानी कि net factor income from abroad में हम यही देखते हैं कि कोई दुष्ट आदमी हमारे यहाँ से आकर हमारे रिसोर्सेज को यूज करके इतना कमा के ले गया, तो हे भारत के वीरों उठो और अपनी ताकत हनुमान जी की तरह पहचानो और आप भी भारत के बाहर जाओ और वहां से आप भी कमा कर लाओ, तो उसी को net factor income from abroad बोलते हैं। मतलब हमारा भारत का आदमी भारत के बाहर से जो कमा रहा है और इंडिया में ला रहा है उसको हम बोलते हैं फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड, यानी कि a income earn by the Indian resident outside the India, वो होता है हमारा फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड। अब फैक्टर इनकम टू अब्रोड का मतलब क्या होता है? A income earn by the non resident in India, यानी कि एक विदेशी आदमी ने भारत में रहकर जो कमाया वो क्या है हमारा, वो है फैक्टर इनकम टू अब्रोड। तो अब हमें फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड यानी कि हमारा आदमी बाहर से कमा के जो लाया उसमें से घटा देना है यहां से जो कमा कर ले गया, तो उसको बोलते हैं net factor income to abroad. Hope it's clear. इसको घुमा फिरा के ऐसे भी बोल देता है कि excess of the income by the non resident in India over the resident of India. तो ये चीज ध्यान रखना। अब यहाँ पे फीफा फीटा नहीं बोलेगा, वो घुमा फिरा के वर्ड यूज करेगा, ठीक है। तो सर अब यहाँ पे आपने दो वर्ड लिखे हैं, फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड और फैक्टर इनकम टू अब्रोड। इसमें हम कैसे समझेंगे बेटा, अगर पेपर में दे रखा है फैक्टर इनकम टू अब्रोड है ना, तो इसके कॉन्सेप्ट को हम फ्रॉम से अपोजिट कर देते हैं। जब आपको क्लास में पढ़ाया था जब भी बताया था कि आपको रटना नहीं है, आप इतना याद रखो फ्रॉम से सोचेंगे। हम हमेशा पे क्वेश्चन में कुछ भी दे रखा हो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड से ही सोचेंगे। अगर पेपर में दे रखा है net factor income from abroad तो इसका मतलब उसने माइनस कर रखा है, और अगर दे रखा है मतलब net factor income from abroad दे रखा है तो माइनस कर रखा है, लेकिन अगर फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड दे रखा है तो माइनस नहीं कर रखा, फिर हमें ढूंढ के माइनस करना है ना। नेट वर्ड आएगा इसका मतलब उसने कर रखा है, तो net factor income from abroad है तो डोमेस्टिक से जब आप नेशनल पर जाएंगे तो प्लस कर देंगे। अब इसकी जगह अगर net factor income to abroad दे रखा हो तो माइनस कर दो, उल्टा कर दो, अपोजिट से बात करो। सर अगर उसने National Income से हमें ग्रोस पे ले जाना है, यानी कि हमें डोमेस्टिक से नहीं, अब हमें नेशनल से डोमेस्टिक पे जाना है, तो नेशनल से डोमेस्टिक पे जाने के लिए net factor income from abroad को हम माइनस करेंगे, लेकिन अगर net factor income to abroad दे रखी होगी तो इसका उल्टा यानी कि माइनस का उल्टा प्लस कर देंगे। अगर आपने क्लास क्वेश्चन पहले से ढंग से करा होगा तो आपकी समझ में आया होगा, नहीं तो ये आपके सिर के ऊपर से भी जा सकता है, तो कोई बात नहीं, फीफा माइनस फीटा वो जो आप करते हो मौज में करते रहो। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। हमने भी लिखा हुआ फीफा फीटा। अब इसको समझिए एक बार, थोड़ा सा इसको समझेंगे तो आपके दिमाग की थोड़ी सी चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखें इस एनिमेशन को देखें, ये देखें फैक्टर इनकम टू अब्रोड, ये वो आदमी है जिसने काम तो भारत में किया है लेकिन खुशी खुशी इनकम को यहां से उठाकर भारत से बाहर ले जाएगा। और ये आदमी फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड, ये भारत का आदमी है, ये राफेल पे बैठ के भारत में आ रहा है, तो ये भारत का आदमी है जिसने भारत के बाहर काम किया है, लेकिन इस इनकम को कमा के वो कहां लाएगा, भारत में लाएगा। चलिए कर देते हैं ऐसा। चलिए जी, हाँ जी आइए, चलिए बेटा, चलो चलो मना नहीं करते। एनिमेशन रन क्यों नहीं हो रही है?
चलिए एनिमेशन ये रन होनी चाहिए थी, एक बार मैं आपके लिए एनिमेशन प्ले करके दिखा देता हूँ। करंट पेज से ही एनिमेशन को रन कर देता हूँ आपके लिए। देखें मैं इसको कैसे बोल रहा था, इस तरीके से थोड़ा एनिमेटेड तरीके से आप समझेंगे कि ये हमारा भारत है और ये देखें ये आदमी यहाँ से भारत से बाहर चला गया, यानी कि ये दुष्ट आदमी पैसा इंडिया में कमाएगा, इंडिया से बाहर कमाकर ले जाएगा। तो क्योंकि ये पैसा भारत से बाहर जा रहा है इसलिए हम इसको माइनस करेंगे। अब ये दूसरा आदमी, अब ये दूसरा आदमी हमारा, ये इंडियन आदमी भारत से बाहर है, देखो ये भारत है, ये भारत से बाहर है, ये भारत से बाहर से कमा के इंडिया में पैसा लाएगा, तो इसको हम ऐड कर देते हैं। तो कहने का मतलब जो इनकम भारत के बाहर से भारत में आएगी वो प्लस हो जाएगी, जो इनकम भारत से उठ के भारत के बाहर चली जाएगी वो माइनस हो जाएगी। इतनी सी बात हम आपसे कहना चाह रहे थे। होप इट्स क्लियर, आपकी ये समझ में आ गया होगा। तो इससे हमारा थोड़ा टाइम एनिमेशन से जाता है, इसलिए हम इस एनिमेशन को क्या कर देते हैं, थोड़ी देर के लिए क्लोज कर देते हैं। अब ये सारा क्लोज ना हो जाए, बस भगवान से यही प्रार्थना करते हैं। चलिए जी, अब नेशनल कॉन्सेप्ट की बात कर लेते हैं। तो बेटा जी नेशनल कॉन्सेप्ट जो होता है ये हमारा ओनरशिप बेस्ड कॉन्सेप्ट होता है। ओनरशिप का बेस का मतलब हमारे यहाँ प्रोडक्शन कितना हुआ, अब हम ये नहीं देख रहे, अब हम ये देख रहे हैं हमारी जेब में कितना आया। तो सर जो इंडिया में कमाया वो तो हमारा है ही है, जो यहाँ से कमा के बाहर ले जाएगा वो तो माइनस हो जाएगा, और जो भारत के बाहर से कमा के इंडिया में लाएगा वो प्लस हो जाएगा। इसलिए ही हम जब डोमेस्टिक इनकम में जोड़ देते हैं क्या net factor income from abroad, या ऐसे बोलूं जब हम डोमेस्टिक इनकम यानी कि GDP में प्लस कर देते हैं फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड और माइनस कर देते हैं फैक्टर इनकम टू अब्रोड, तो उसी को हम बोल देते हैं National Income साधारण भाषा में, कम शब्दों में। ठीक है बेटा जी, चलिए अब ये कुछ कथाएं आपके सामने लिखी हुई हैं कि कुछ नेशनल से डोमेस्टिक पे जाएंगे तो एनएफआईए क्या कर देंगे, किसको प्लस करेंगे किसको माइनस करेंगे, डोमेस्टिक और National Income में क्या डिफरेंस है, इसको आप अच्छे से पढ़ लेंगे। ये प्रॉब्लम आपके सामने लिखी हुई है कि बताएं इनमें से कौन सा नेशनल कॉन्सेप्ट बनेगा, कौन सा डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट बनेगा, इनको एक बार आप अच्छे से देखकर जाएंगे। डेप्रिसिएशन क्या है, consumption of the fixed asset बोलते हैं, इसके बारे में हम बात कर चुके थे कि हमें डेप्रिसिएशन ग्रोस से नेट पर जाना है तो क्या करना है, डेप्रिसिएशन को प्लस माइनस करते हैं, यानी ग्रोस से नेट पर, नेट पर जाएंगे डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, वापस जाएंगे तो प्लस कर देंगे। इन बातों पे मैं टाइम खराब नहीं कर रहा क्योंकि ये आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। डिफरेंस बिटवीन क्या है factor cost and market price के अंदर, तो टैक्स का डिफरेंस होता है कि वहां पर जब आप फैक्ट्री से बाहर निकल के मार्केट में जाते हैं तो टैक्स ऐड कर देते हैं, क्योंकि भाई गुड्स फैक्ट्री में है तो टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन फैक्ट्री से बाहर बाजार में उसको बेचने जाएंगे तो टैक्स लग जाएगा। तो इतना याद रखेंगे, फैक्टर कॉस्ट से जब आप मार्केट कॉस्ट पर जाएंगे तो वहां पर नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐड हो जाएंगे, लेकिन ध्यान रखना डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट टैक्सेस। अब ये भी याद रखना इनडायरेक्ट टैक्सेस में क्या क्या आता है, ये वाली बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डायरेक्ट टैक्स जैसे इनकम टैक्स दे देगा और बच्चा इनकम टैक्स को भी उठा लेगा, क्योंकि बालक का तो रट्टा है, पीछे टैक्स आया ले लो, नहीं नहीं बेटा टैक्स भी दो होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ये बात भी हमें याद रखनी है। तो इन चीज़ों पे मैं थोड़ा टाइम खराब नहीं करूंगा, ये आप जानते हैं, एक बार यहाँ से पढ़ लेंगे।
जो जो बातें यहाँ लिखी हुई हैं इनको तो आपने अच्छे से कर ही लिया होगा, पूरा साल घोटा लगवाया है हमने इनका। फिर भी आप अगर फॉर्मूले भूले हुए हैं तो ये आपके सामने लिखे हुए हैं, साधारण भाषा में किस तरीके से करेंगे। तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन ये कुछ है, आप ये ट्राई कर लेंगे, आप स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं तो जल्दी जल्दी से इनको टर्न कर रहा हूँ, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लेना और आंसर को सोल्व करके प्रैक्टिस करके देख लीजिएगा। कर लेंगे ज़्यादा बढ़िया रहेगा, नहीं करेंगे तो और भी बढ़िया रहेगा, टेंशन फ्री रहेंगे, ठीक। उम्मीद करते हैं आप कर लेंगे तो ठीक है बेटा जी। तो ये कुछ सामने आपके चीज़ें हैं। अब आगे बढ़ते हैं, लिमिटेशन क्या है GDP की, ये बहुत याद रखेंगे। लिमिटेशन क्या है GDP की, ये आप पढ़ के जाएंगे। ये सामने आपके जितना भी है कि पॉजिटिव इफेक्ट होते हैं, नेगेटिव इफेक्ट होते हैं, तो पॉजिटिव एक्सटर्नलिटीज़ क्या क्या होती हैं, नेगेटिव क्या क्या होती हैं, ये बेटा जी पढ़कर जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन कौन कौन सी होती है, तो यहाँ पे बहुत की और सिलेक्टेड वर्ड शब्दों में लिखा हुआ है, तो किताब से, क्योंकि आपको मोबाइल में पढ़ाने में ज़्यादा मज़ा आता है, तो उसकी जगह आप यहीं से ही देख लें, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एक्सपेंडिचर मेथड, इनकम मेथड और वैल्यू एडेड मेथड, इसके बारे में हम चर्चा काफ़ी डीप में कर चुके हैं, तो इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। हाँ, इनके कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उनके बारे में हम आपको जरूर बता देते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे जो आप याद रखने। और ये वाला question, precaution in expenditure method, किन किन सावधानियों को आप बरतेंगे जब आप एक्सपेंडिचर मेथड से National Income कैलकुलेट करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है कि क्या क्या प्रिकॉशंस आपको लेने हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये पेपर में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए जी, चलिए जी आगे बढ़ते हैं सर, न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन। अब ये आपके लिए क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन है ये सारे कर लेंगे ना बेटा, more than enough, more than enough question है, क्वेश्चन विद आंसर्स हैं, इनको कर लो, इनको बैठ बैठ के निपटा लो। आज का पूरा ये आपकी पूरी क्लास 10 नंबर, 10 नंबर की क्लास, 10 नंबर, 10 नंबर, 10 नंबर, इससे बाहर नहीं आएगा, यही इस चैप्टर में है। तो जल्दी से एक बार इसको रिवाइज कर लो, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर हैं आपके सामने लिखे हुए हैं, इनको आप अच्छे से कर लो तो ये मोर देन इनफ हो जाएंगे। ठीक है बेटा जी, तो ये आपके लिए मोर देन इनफ हो जाएंगे अगर आप इन्हें कर लेंगे। सब आपके सामने क्वेश्चन चल रहे हैं, आप बाद में पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लेंगे और आराम से कर करके देख लेंगे, सारे क्वेश्चन इसमें हैं। अब इनकम मेथड पे आ जाते हैं। इनकम मेथड आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है, बस इसमें भी आप ध्यान रखेंगे कि कौन कौन सी इंक्लूड होंगी चीज़ें, कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूड नहीं होंगी, बस आपको वो ध्यान रखना है। ठीक, जैसे कंट्रीब्यूशन जो है वो एम्प्लॉय का नहीं लेते हैं, एम्प्लॉयर का लेते हैं, रिटायरमेंट बेनिफिट भी एम्प्लॉय का नहीं लेते हैं, एम्प्लॉयर का लेते हैं, तो ये बात आपको याद रखनी है। कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज में क्या क्या आता है, ये बातें तो हमने पूरे साल बहुत अच्छे से करी हैं, तो इस पे हम ज़्यादा चर्चा नहीं करना चाहते हैं। कुछ आपके लिए टिप्स हैं, आप इनको आराम से पढ़ लेंगे क्या क्या इसमें लिखा हुआ है। तो जल्दी से बढ़ते हैं आगे। प्रिकॉशन इन इनकम मेथड, मैं इसी के को ढूंढ रहा था, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सपेंडिचर मेथड में क्या क्या प्रिकॉशन आपको लेने पड़ेंगे, इनकम मेथड में क्या क्या लेने पड़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा जी, आप इनको बहुत अच्छे से समझ के करके चलेंगे, जरूर करके जाएंगे। इनको कौन कौन सी इनकम में इंक्लूड होगा, कौन सी नहीं होगा, इनको बेटा जी पढ़ के जाएंगे। इसके भी यहाँ कुछ क्वेश्चन है। आप बच्चों क्योंकि क्लास ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, मैं चाहता हूं कि आप जल्दी से इनका बस ना पॉज करो, स्क्रीनशॉट लो। मैंने यहाँ सब लिखा हुआ है, हिंट भी दे रखा है क्यों लेंगे क्यों नहीं लेंगे, सारी बातें लिखी हुई है, कोई टेंशन नहीं आएगी। इतना कर लोगे तो मोर देन इनफ हो जाएगा, इससे ज़्यादा आपको हाथ पर मारने की जरूरत नहीं है। वैल्यू एडेड मेथड की वैल्यू एडेड मेथड क्या है, इसमें हमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूड करनी है, क्या स्टेप्स होंगे, इसमें स्टेप्स भी पूछे जा सकते हैं कि क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं वैल्यू एडेड मेथड में, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो स्टेप आपके सामने लिखे हुए हैं, इनको लिखकर आ जाएंगे। चलिए जी, तो gross value of output, intermediary consumption क्या क्या होता है, एक एक नंबर में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सेल्स निकालेंगे, सेल्स तीन तरीके से निकल सकती है, तीनों तरीके यहाँ लिखे हुए हैं मेरे बच्चों। उसके बाद वैल्यू ऑफ आउटपुट निकालेंगे, वैल्यू ऑफ आउटपुट में के बाद जब हम कुछ चीज़ों को प्लस माइनस करेंगे तो हमारा GDP एमपी आ जाएगा और इसको ग्रोस वैल्यू एडेड एमपी भी हम बोलते हैं। चलिए जी आगे बात करते हैं वैल्यू एडेड मेथड के बारे में, क्या क्या प्रिकॉशंस हैं जो आपको वैल्यू एडेड मेथड के बारे में यानी कि आउटपुट मेथड के बारे में दिमाग में रखनी है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इनको भी आप दिमाग में रख कर चलेंगे मेरे बच्चों। ठीक, double counting most important question की how to avoid double counting, double counting की प्रॉब्लम कैसे आप अवॉइड करेंगे फाइनल आउटपुट मेथड में, वैल्यू एडेड में। और अब बात करते हैं numerical zone, value added method के कुछ न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल हैं। जो न्यूमेरिकल आपको यहाँ, जो सम्स आपको दिखाई दे रहे हैं, मेहरबानी करके वही कर लें, वही मोर देन इनफ हो जाएंगे मेरे बच्चों। मैं जल्दी जल्दी से इसलिए बदल रहा हूँ ताकि जल्दी से जल्दी वीडियो ख़त्म हो जाए। सीम्स that काफ़ी लंबी वीडियो हो चुकी है और अगर आप इतना भी कर लेंगे तो मेरे हिसाब से आपके मैक्सिमम 10 में से 10 नंबर कवर हो जाएंगे। ज़रूरी नहीं आप सारे करें, आप स्किप कर करके भी कर सकते हैं। हर मेथड के 3 क्वेश्चन सेलेक्ट करके कर लो, मोर देन इनफ होंगे। चलिए बच्चों, तो ये कुछ क्वेश्चन बैंक, यहाँ पर इसकी ज़रूरत नहीं है। तो बहुत हुआ आज के लिए इतना, मिलते हैं अगली क्लास में। जब तक के लिए आप करिए इस चैप्टर को ख़त्म। Tata bye bye.